कि नरही के थाना प्रभारी दीवार फांद कर फरार हो गए हैं, चौकी प्रभारी फरार हो गया, चौकी प्रभारी को भी सस्पेंड कर दिया गया है, पूरी कोरंटाडीह चौकी को सस्पेंड कर दिया। विजिलेंस की एक टीम अब इस बात की भी जांच करेगी कि इन Police वालों के पास कितनी संपत्ति है। जिस Police वाले के पास जितनी अकूत संपत्ति मिलेगी दोस्तों, यकीनन बाबा का बुलडोजर गरजेगा। सूचना देर शाम माननीय मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ जी को पता लगी तो उन्होंने त्वरित कार्रवाई करते हुए यहाँ के सीओ को निलंबित कर दिया, एडिशनल एसपी दुर्गा शंकर तिवारी का ट्रांसफ़र कर दिया और एसपी साहब भी यहाँ से नाप दिए गए, जो कि अभी कुछ समय पहले ही जिले। अरे गजब, Police वालों को ढूंढ रहे हैं Police वाले। उत्तर प्रदेश के बलिया से आया है सनसनीखेज मामला। दोस्तों, आप अभी तक जान गए होंगे कि हम किसकी बात कर रहे हैं, बिल्कुल सही समझ रहे हैं आप। हम बात कर रहे हैं बलिया उत्तर प्रदेश स्थित नरही थाने की। नरही थाना इस समय गूगल पर ट्रेंड कर रहा है दोस्तों। एएनआई पर न्यूज़ आ रही है, इंडिया टीवी पर न्यूज़ आ रही है। पूरे देश में बलिया का नरही थाना अपने आप में एक ट्रेंडिंग टॉपिक हो गया है। दोस्तों, हम आपको बताते चलें कि सच वैसे आप जान ही गए होंगे, लेकिन हम आपको बताते चलें कि कल बलिया के नरही थाने में Police वालों को जो गिरफ्तार किया गया अब ट्रकों से अवैध वसूली करते हुए, उस मामले की शुरुआत कैसे हुई और कहाँ से हुई और किस तरीके से हुई। दोस्तों, वीडियो को पूरा देखने से पहले हम आपको एक महत्वपूर्ण सूचना देना चाहेंगे कि यदि आपके बच्चे ने या बच्ची ने ट्वेल्थ पास कर लिया है तो और यदि आप उसको मेडिकल क्षेत्र में पढ़ाई के लिए आगे भेजना चाहते हैं तो आप सीधे चले जाइए Shri Nath Baba paramedical and nursing college में, जो कि नगरा के उरैनी में स्थित है, और वहाँ जा कर के आप एडमिशन कराएं। निश्चित रूप से आपका, आपके बच्चे का भविष्य उज्जवल होगा और दो से तीन साल के अंदर उसको नौकरी मिल जाएगी, ये बात पक्की है। इस अवसर को अपने हाथ से न जाने दें। बहुत बहुत धन्यवाद। हम आपको बताते चलें दोस्तों कि बुधवार की रात लगभग डेढ़ बजे के आसपास दो वरिष्ठ Police अधिकारी DIGAazamgarh वैभव कृष्णा जी और ADG जोन वाराणसी पीयूष मोरडिया जी, ये दोनों अधिकारी बक्सर में एक ट्रक में बैठे। ट्रक वाले को बताया कि हम Police विभाग से संबंधित हैं। ट्रक वाले ने कहा कि साहब आगे वसूली होती है, तो उन्होंने कहा कि मुझे मालूम है, चिंता मत करो, हम लोग भी Police वाले हैं, तुम्हारी वसूली नहीं होगी, तुम्हारा पैसा हम बचा देंगे, हमें अपने ट्रक में लेते चलो। जैसे ही भरौली गोलंबर पर वो ट्रक आया, वहाँ उपस्थित दो पुलिसकर्मी और लगभग बारह तेरह लोग, यानी कि प्राइवेट लोग, जिनको की वसूली का ठेका Police विभाग ने ही दिया था, वो बारह तेरह लोग लाठी डंडा लेकर के वसूली में लिप्त थे। और जब ये पूरा का पूरा नज़ारा डीआईजी साहब ने और ADG जोन साहब ने जब देखा तो ये भी हैरान रह गए, क्योंकि इनको जो इनपुट मिल रहे थे, इनको जो खबरें मिल रही थी, ये अपने आप में कहीं ना कहीं पुष्ट होती हुई उनको दिखाई दी।
चूंकि टी शर्ट और जीन्स में अधिकारी हो, अधिकारी टी शर्ट और जीन्स में थे, इस वजह से Police वाले इनको पहचान नहीं पाए। जैसे ही ट्रक वाले से वसूली की बात उन्होंने की और जैसे ही ट्रक वाले ने पाँच सौ रुपये का नोट निकाला, दोनों अधिकारी कूद पड़े और कूद करके उन्होंने अपने टीमों के द्वारा तत्काल दोनों Police वालों को गिरफ्तार कर लिया और दस बारह की संख्या में जो है वो प्राइवेट लोग भी गिरफ्तार हुए। दोस्तों, ये योजना किस तरीके से बनी हम आपको बताते चल रहे हैं कि आजमगढ़ के डीआईजी साहब जो है वैभव कृष्ण, जिनका नाम बताया जा रहा है, बलिया जनपद में एसपी भी रह चुके हैं, बहुत स्वच्छ छवि के अधिकारी हैं, गाजीपुर में भी एसपी रह चुके हैं। इनके बारे में कहा जाता है कि बहुत ईमानदार अधिकारी हैं। उनको लगातार सूचनाएं मिल रही थी कि बलिया के नरही थाने से बहुत ज़बरदस्त वसूली होती है। आप विश्वास नहीं मानेंगे दोस्तों, पाँच लाख रुपए प्रतिदिन की, यानी कि प्रति रात की वसूली होती थी, यानी कि लगभग डेढ़ करोड़ रुपए महीना। अब आप सोच सकते हैं दोस्तों कि एक थाने की वसूली यदि डेढ़ करोड़ रुपए महीने होगी, उस थाने को आप थाना कहेंगे या डकैती का केंद्र कहेंगे। बलिया Police ने बहुत बुरी तरीके से शर्मसार कर दिया है पूरे जिले को और उन Police वालों को भी शर्मसार किया है जो आज भी ईमानदार हैं, ईमानदारी का वेतन लेते हैं, ईमानदारी से अपनी नौकरी करते हैं। ये बात जब वैभव कृष्णा जी ने बताई अपने ADG जोन वाराणसी को कि सर बहुत ज़्यादा खबरें आ रही हैं और इस तरीके के इनपुट मिल रहे हैं कि बहुत तगड़ी वसूली हो रही है, तो ADG साहब और DIGAazamgarh साहब ने एक गोपनीय तरीके से ऑपरेशन चलाने का निर्णय लिया और वो रात में लगभग डेढ़ बजे पहुंच गए बक्सर। तीन चार टीमों का अलग अलग गठन किया था, सारे लोग सादी वर्दी में थे ताकि Police वाले उनको न पहचान पाएं। एक बात और हम आपको बताते चलें दोस्तों कि इस बात की भनक कि इस तरीके का काम भी हो सकता है एसपी बलिया को भी नहीं थी। एसपी बलिया भी नहीं जानते थे कि हमारे ज़िले में क्या होने वाला है या नरही थाने में क्या होने वाला है, क्योंकि ऑपरेशन बहुत गोपनीय तरीके से चलाया गया था। और जैसे ही Police वाले ट्रक से कूदे तो चूंकि वो अपने अधिकारियों को नहीं पहचान पाए जो वसूली कर रहे थे, जब उनको उन्होंने अपने आप को ये पाया कि मुझे हम लोगों को चारों तरफ से सादी वर्दी में घेरा गया है, तब उनके दिमाग में ये आया कि कहीं ना कहीं विजिलेंस की टीम या कोई और टीम हमें गिरफ्तार करने के लिए आई है, तो वहाँ पर भगदड़ चालू हुई। मौके से सिपाही गिरफ्तार हो गए। गिरफ्तारी जब हुई तो तड़ातड़ उसने नाम खोलना चालू कर दिया कि साहब मेरी अकेले की ड्यूटी नहीं है, यहाँ छः छः सात सात लोगों की ड्यूटी होती है, दरोगा जी के कहने पर हम लोग वसूली करते हैं और हर ट्रक से पाँच सौ रुपये लेते हैं। फटाफट उन्होंने अपना रहस्य रहस्योद्घाटन कर दिया और सौ रुपये हमको मिलते हैं साहब, चार सौ रुपये दरोगा जी को मिलते हैं और महीने में एक बार इसका हिसाब होता है। आप सोच सकते हैं दोस्तों कि इस तरीके की Police की कार्यप्रणाली, जिसको हम सीधा सीधे शब्दों में कहें तो बलिया Police की डकैती है, क्योंकि डकैती ही कहलाती है कि दिन दहाड़े किसी की किसी भी गाड़ी से या किसी भी व्यक्ति से ज़बरदस्ती लाठी डंडे के बल पर धमका कर और डरा करके पैसे वसूल करते हैं।
अब दोस्तों ये पैसे क्यों देते थे हम आपको ये भी बताते चले। पैसा इसलिए देना उनकी मजबूरी हो जाती थी कि बिहार से उत्तर प्रदेश में और उत्तर प्रदेश से बिहार में कई चीज़ों का जो अवैध होती हैं उनका आवागमन होता रहता है। शराब की तस्करी बिहार में होती है क्योंकि बिहार में शराब बंदी है, आप बहुत अच्छे से जानते हैं। उत्तर प्रदेश से जितनी भी शराब बिहार जाती है उसी पुल के माध्यम से ज़्यादातर जाती है जिस पुल पर यह घटना हुई। और जिस पिकेट से होकर के गाड़ियाँ जाती हैं, कोरंटाडीह Police चौकी, उस पिकेट के द्वारा ही कहीं ना कहीं गाड़ियों का आवागमन जो है होता है। बहुत ज़्यादा रुपए की वसूली होते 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 एक लंबा समय हो गया था, तो कहीं ना कहीं इसका अंत होना तो निश्चित था। और बलिया Police का ये जो कारनामा जो सामने आया है, हम दिल से शुभकामना देंगे उन दोनों अधिकारियों को, ADG जोन वाराणसी पीयूष जी को, DIGAazamgarh को, कि जिन्होंने पूरी ईमानदारी से और पूरी सटीक निर्णय लेकर के और बहुत तत्काल कार्रवाई करके इस तरीके की बात का रहस्योद्घाटन किया, जिसको पूरा जिला बहुत पहले से जानता है। पूरे ज़िले में एक से एक जनप्रतिनिधि हैं, पूरे ज़िले में एक से एक मंत्री हैं, कोई व्यक्ति ऐसा नहीं है जो इस बात को नहीं जानता था कि बलिया में इस तरीके की वसूली नरही थाने या कोरंटाडीह चौकी के द्वारा की जाती है। कार्रवाई क्या हुई है ये आप बहुत अच्छे से जानते हैं, लेकिन फिर भी हम आपको बता दें, कार्रवाई में तीन Police वालों की गिरफ्तारी हो चुकी है। सोलह की संख्या में लगभग जो दलाल जो वसूली कर रहे थे वो गिरफ्तार हुए हैं। पैंतीस के करीब मोबाइल फ़ोन बरामद हुए हैं। चौदह मोटरसाइकिलों को भी जब्त कर लिया गया है। और जब ये सूचना देर शाम माननीय मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ जी को पता लगी तो उन्होंने त्वरित कार्रवाई करते हुए यहाँ के सीओ को निलंबित कर दिया, एडिशनल एसपी दुर्गा शंकर तिवारी का ट्रांसफ़र कर दिया और एसपी साहब भी यहाँ से नाप दिए गए, जो कि अभी कुछ समय पहले ही जिले में आए थे। पूरे घटनाक्रम को देखा जाए दोस्तों तो बलिया की जितनी बदनामी हुई है, ये एक सुनियोजित तरीके से वसूली की जा रही थी और ऐसा सिर्फ नरही थाने में नहीं है, लगभग हर थाने की ये रिपोर्ट है। आप कहेंगे तो हम इस तरीके के वीडियोज़ आपको और दे देंगे और वीडियो बना के देंगे, तथ्य के साथ देंगे कि किस थाने में किस तरीके की वसूली होती है, किस थाने में पब्लिक के ऊपर कितना अत्याचार किया जाता है। ये पूरा सुनियोजित था और ये नीचे से ऊपर तक इसका कहीं ना कहीं बंटवारा होता था, ये भी हम खुलेआम कह सकते हैं, क्योंकि बिना किसी बड़े अधिकारी के संरक्षण के किसी भी थाने नहीं है कि वो इस तरीके की अवैध वसूली कराए और वो भी डंके की चोट पर, लाठी डंडे की चोट पर इस तरीके की कार्रवाई कराए, हम नहीं समझते। आपको मालूम होगा दोस्तों कि नरही के थाना प्रभारी दीवार फांद कर फरार हो गए हैं, चौकी प्रभारी फरार हो गया, चौकी प्रभारी को भी सस्पेंड कर दिया गया है, पूरी कोरंटाडीह चौकी को सस्पेंड कर दिया गया है। ये कार्रवाई सिर्फ सस्पेंड तक ही नहीं है, विजिलेंस की एक टीम अब इस बात की भी जांच करेगी कि इन Police वालों के पास कितनी संपत्ति है और जिस Police वाले के पास जितनी अकूत संपत्ति मिलेगी दोस्तों, यकीनन बाबा का बुलडोजर गरजेगा, जेल जाएंगे सारे के सारे Police वाले, ये भी हम आपको बता दें आपको, क्योंकि विभागीय जांच में ये पकड़े जाएंगे, पकड़े गए हैं, खुलेआम स्वीकारोक्ति हुई है। और जिस दिन दरोगा जी पकड़े गए वो भी जेल जाएंगे, जिस दिन चौकी प्रभारी पकड़े गए वो भी जेल जाएंगे और जिस दिन अन्य Police वाले पकड़े गए वो भी जेल जाएंगे।
बलिया को बदनाम करने में कोई कसर बलिया की Police छोड़ नहीं रही। आपको याद होगा दोस्तों, अभी हमारे वीडियो यूट्यूब और फेसबुक पर चल रहे हैं। हमारी टीम परसों के दिन बांसडीह थाने के सामने थी। बांसडीह थाने से 100 मीटर की भी दूरी पर नहीं, 50 से 60 मीटर की दूरी पर एक युवक को सरेआम धारदार हथियार से घायल करके उसको हमेशा हमेशा के लिए ऊपर पहुंचा दिया गया। और स्थानीय लोगों का कहना है कि बांसडीह Police सिर्फ वीडियो बनाती रही, किसी ने उस बच्चे की मदद नहीं की और एक ब्राह्मण का 20 साल का नौजवान इस धरती से हमेशा हमेशा के लिए चला गया। दोस्तों, ये कैसी लगी हमारी ये रिपोर्ट, हमें कमेंट में जरूर बताइएगा। मैं हूं हरिओम श्रीवास्तव और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक पेज UniqueNews1, और यदि आप मुझे यूट्यूब पर देख रहे हैं तो आप देख रहे हैं UniqueNews1। बहुत बहुत धन्यवाद।